अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का नौ बज रहा है, यहाँ पर हम धूप सेक रहे हैं। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे हम आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम एक प्लेट में मटर का छिलका लिए हैं। अक्सर हम लोग मटर का छिलका फेंक देते हैं, लेकिन आज हम बहुत ही अहम चीज़ हम बना के आप लोग के पास शेयर करेंगे। आज तक कहीं देखे नहीं ना देखेंगे, ऐसा हम रेसिपी लेके आए हैं। यहाँ पर हम एक बर्तन लिए, इसमें हम पानी डालेंगे। यहाँ पर हम एक से डेढ़ मग पानी डाले हैं और अच्छी तरह से यहाँ पर हम मटर को छिलका को धो लेंगे। यहाँ पर हम दो से तीन बार मटर को छिलका को अच्छी तरह से धोएँगे। दो बार हम अच्छे से फ्रेश पानी में धोएँगे। जितना अच्छी तरह से धोएँगे उतना ही अच्छा बनेगा ये रेसिपी। और हम क्या बनाएँगे आगे हम दिखाते हैं आप लोग को। यहाँ पर हम एक बार अच्छी तरह से धो लिए हैं। मटर का छिलका से बहुत ही बेहतरीन चिप्स बनाएँगे। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आज तक कहीं देखे नहीं है और ना कहीं सुने होंगे, लेकिन आज हम बना के आप लोग के पास शेयर करेंगे। ये छोटा सा रेसिपी ज़रूर आप लोग एकदम ध्यान से देखिएगा, तब जाके पता चलेगा। यहाँ पर हम एक बार धो लिए हैं, ये दूसरा बार हम धो रहे हैं। आगे हम क्या मिला के धोएँगे उसमें मटर का छिलका एकदम सॉफ्ट रहेगा। यहाँ पर हम दो बार धो लिए हैं एकदम फ्रेश पानी से। अब देखिए यहाँ पर हम तीसरा बार यहाँ पर हम पानी ले रहे हैं। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखने से ही पता चलेगा हम क्या बनाएंगे। यहाँ पर हम एक चम्मच नमक लिए हैं और नमक को देने के बाद अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर से यहाँ पर हम मटर को छिलका को डालेंगे और अच्छा से धोएंगे। जितना इसमें कचरा है और जितना कुछ है सब निकल जाएगा नमक डालने के बाद। और देखिए सॉफ्ट भी हो गया है और कलर भी चेंज हो गया है मटर का छिलका को नमक डालने से। अब देखिए यहाँ पर हम दिखाते हैं आप लोगों को किस तरह कलर चेंज हो गया है। अब यहाँ पर हम सब मटर का छिलका को निकाल लेंगे अच्छी तरह से धोने के बाद, और हम नहीं धोएंगे। दो बार हम फ्रेश पानी से धोएं और एक बार नमक पानी से धोए हैं। नमक पानी से धोने से कलर भी अच्छा आएगा और अच्छा दिखता है। बहुत ही अच्छा मटर का छिलका दिख रहा है, जितना गंदा है सब निकल गया। देखिए किस तरह। अब ये वाला पानी हम फेंक देंगे। और देखिए इस तरह करके मटर का छिलका जो है डंटी, वो डंटी को हम इस तरह करके पकड़ेंगे और जितना इसमें बड़ा बड़ा रेशा है वो हम निकालेंगे। और मटर का छिलका का अंदर जो मोटा छिलका रहता है वो भी हम निकालेंगे एक एक करके। अभी हम दिखाते हैं आप लोग को किस तरह निकालेंगे। देखिए इस तरह करके दबाएंगे और फिर अंदर का जो है पार्ट वो अच्छी तरह से अपने आप निकल जाएगा।
देखिए ये वाला रहने से अच्छा नहीं बनेगा और अच्छा लगबो नहीं करेगा खाने में। इस तरह करके सब मटर का छिलका को हम निकाल लेंगे। देखिए इस तरह करके हम निकाल लिए हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा इस तरह बना के खाने से और बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार इस तरह बना के खा के आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस तरह बना है मेरा मटर का छिलका का chips. अब देखिए इस तरह करके हम छिलका को सब निकालेंगे। एक भी रहना नहीं चाहिए मोटा वाला छिलका, तब जाके अच्छा बनेगा। और यदि ज़रा सा भी रह जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, तब जाके अच्छा बनेगा आपका मटर का छिलका का chips. हम जैसे जैसे कर रहे हैं वो वाला हम सब आप लोग को बताएँगे और बता रहे हैं। देखिए इस तरह करके करना है मटर का छिलका को, इस तरह करके हटाना है। देखिए किस तरह अपने आप हट रहा है। यहाँ पर हम नमक दे के धोए थे, उसमें एकदम अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। और देखिए ज़रा सा इस तरह करने से ही, दबाने से अच्छी तरह से निकल जा रहा है। देखिए ये सब निकालने से बहुत ही सॉफ्ट बनता है मटर का छिलका का chips. अब देखिए इतना सारा कचरा निकला है। देखिए कितना सारा कचरा निकला है। ये कचरा अगर रहेगा तो अच्छा नहीं बनेगा chips. अब यहाँ पर हम कचरा को फेंक देंगे और हम किस तरह बनाएँगे आगे दिखाएँगे आप लोगों को। यहाँ पर हम बहुत सारा इस तरह बनाए हैं पहले अपने घर में, तब जाके हम आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। जो जो हम बनाते हैं पहले हम अपने घर में बनाते हैं, फिर आप लोग के पास शेयर करते हैं। अब यहाँ पर हम पानी आधा कप डालें, फिर से थोड़ा सा धो लेंगे। और देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा हाथ को मसल को हल्का से धोएँगे और यहाँ पर फिर से हम रखेंगे। देखिए किस तरह पहले था मटर का छिलका, अब किस तरह हो गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है और बहुत ही अच्छा बनता है मटर का छिलका का chips. अब यहाँ पर हम और नहीं धोएँगे, इतना ही धोएँगे मटर का छिलका को। अब यहाँ पर हम सब निकाल लिए हैं। अब यहाँ पर ये वाला पानी फेंक देंगे। अब यहाँ पर गैस ऑन करेंगे और यहाँ पर फिर से हम पानी डालेंगे और उसके बाद गैस को थोड़ा सा कम कर दिए हैं। अब यहाँ पर हम नाप करके पानी डालेंगे। देखिए यहाँ पर हम दो कप हम पानी लेंगे। जितना हमको पानी का ज़रूरत है उतना ही हम डालेंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा बना के आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। अगर आप लोग को अच्छा बना तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस तरह बना है। अब यहाँ पर हम एक चुटकी जैसा हल्दी पाउडर डालेंगे। इसमें कलर थोड़ा सा अच्छा आएगा मटर का छिलका में। अब यहाँ पर हम आधा चम्मच जैसा नमक दिए हैं और अच्छी तरह से मिला लेंगे। आज के समय हम सोलो रखे हैं। अब यहाँ पर हम मटर का छिलका को डालेंगे। अब यहाँ पर हम सब मटर का छिलका को डाल देंगे और मटर का छिलका को अच्छी तरह से यहाँ पर हम पकाएँगे। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से मिला भी लिए हैं। अब यहाँ पर हम मीडियम आँच करेंगे, ज़्यादा हाई भी नहीं करेंगे, ज़्यादा लो भी नहीं करेंगे, मीडियम रखेंगे और मीडियम आँच से मटर का छिलका को पकाएँगे।
अभी हम आप लोग को बोल रहे हैं, स्किप मत कीजिएगा वीडियो को, ध्यान से देखिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा मटर का छिलका का chips किस तरह बनता है। देखिए कलर भी चेंज हो गया है किस तरह, एकदम एकदम हरा कलर का दिख रहा है और लाइट और ज़्यादा आ गया है मटर का छिलका का। देखिए अच्छी तरह से उबाल आ गया है इस तरह। मटर का छिलका को पकाएँगे नहीं, यहाँ पर हम दो बार तीन बार उबाल आएगा और हम यहाँ पर गैस बंद कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर अच्छी तरह से उबाल भी आ गया है, गैस भी हम बंद कर दिए और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद यहाँ पर हम सब मटर को छिलका को निकाल लेंगे एक प्लेट में। देखिए यहाँ पर हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए किस तरह एकदम सॉफ्ट हो गया है मटर का छिलका को। बहुत ही आसानी से बन जाएगा chips और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। बहुत ही सिंपल तरीका से हम बना के आप लोग के पास शेयर कर रहे हैं। ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया उस तरह। देखिए किस तरह एकदम दब रहा है तुरंत छिलका दबने से ही। अब यहाँ पर हम एक मिक्सी का जार लेंगे। अब यहाँ पर हम सब मटर का छिलका को मिक्सी का जार में डाल देंगे। यहाँ पर हम सब मटर को छिलका को डालने के बाद यहाँ पर अच्छी तरह से पीस लेंगे। यहाँ पर वो कुछ नहीं डालेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम पीस लिए हैं। और देखिए किस तरह हो गया एकदम महीन। इसी तरह करके पीसना है। अब यहाँ पर हम दिखाते हैं किस तरह महीन पीसे हैं। देखिए किस तरह एकदम महीन हो गया है। वो आगे दिखाएँगे किस तरह बनाना है। अब यहाँ पर हम फिर से हम एक कप पानी लेंगे। जितना मेरा पानी का ज़रूरत है उतना ही हम डालेंगे। आपको थोड़ा ज़्यादा बनाना है तो ज़्यादा दे सकते हैं। मटर के छिलका जितना रहेंगे उतना ही पानी डालिएगा। यहाँ पर हम डेढ़ कप पानी डाले हैं और यहाँ पर हम एक छन्नी लेंगे। देखिए वही वाला बर्तन में यहाँ पर हम एक छन्नी लेंगे और यहाँ पर हम छान लेंगे पानी को। अब यहाँ पर जितना मोटा छिलका है सब हम छान लेंगे, उनको हम जाने नहीं देंगे। अच्छी तरह से यहाँ पर हम छान लेंगे। जैसे मोटा रहेगा तो अच्छा नहीं बनेगा, खाने में मुँह में लगेगा तो अच्छा नहीं बनेगा। मटर का छिलका का जितना ग्रेवी है सब नीचे आ जाएगा और इसका जितना कचरा है सब ऊपर आ गया है। देखिए कचरा को नहीं देना है। अब देखिए यहाँ पर हम सब छान लिए हैं। अब यहाँ पर हम कैसे बनाएँगे वो हम दिखाते हैं आप लोग को आगे। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा हम किस तरह बना रहे हैं। यहाँ पर हम फिर से गैस ऑन करके यहाँ पर चढ़ा दिए हैं। का छिलका का जितना ग्रेवी है सब हम यहाँ पर फिर से चढ़ा दिए गैस ऑन करके। यहाँ पर हम एक चम्मच चीनी डालेंगे और यहाँ पर हम थोड़ा सा फिर से नमक डालेंगे। पहले भी हम नमक दिए थे और अच्छी तरह से यहाँ पर हम मिलाएँगे। का chips एकदम सादा बनेगा, वाइट बनेगा और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, मुंह में घुल जाएगा। इस तरह chips बना के हम तैयार करेंगे और आप लोग के पास शेयर करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम एक छोटा सा बर्तन लिए हैं, इसमें हम दो से अढ़ाई चम्मच यहाँ पर हम मैदा डालेंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा बना रहे हैं उसीलिए यहाँ पर हम ज़्यादा नहीं डालेंगे। जितना मटर का छिलका है उससे आधा ही हम डालेंगे मैदा। अब यहाँ पर हम नॉर्मल पानी लेंगे और अच्छी तरह से घोल बनाएँगे। जैसे गांठ गुठली नहीं रहना चाहिए, एकदम यहाँ पर घोल को अच्छी तरह से बनाना है। जितना अच्छी तरह से घोल बनेगा, उतना ही मटर का छिलका का chips बनेगा। अच्छा बहुत ही वाइट बनेगा और बहुत ही सफ़ेद बनेगा और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और एकदम आसानी से बन के तैयार हो जाएगा। सालों भर रखिएगा तो ख़राब नहीं होगा। इसी तरह हम स्टोर करके रखते हैं घर में, जब इस तरह मौसम आता है, ठंडा का मौसम, जब ज़्यादा मटर का छिलका मिलता है तो इसी तरह हम घर में बना के रखते हैं। सोचे आज छोटा सा वीडियो बना के आप लोग के पास शेयर कर देते हैं। ज़रूर आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए किस तरह यहाँ पर हम घोल बनाएँ, इसी तरह बनाना है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एकदम ध्यान से देखिएगा हम किस तरह बना रहे हैं और क्या क्या इसमें हम डाले हैं और कैसे हम बनाए हैं। अब यहाँ पर देखिए पानी अच्छी तरह से उबाल आ गया है, मटर का छिलका का पानी देखिए किस तरह उबाल आ गया है। और आँच को एकदम हम सोलो रखेंगे, एकदम सोलो आँच रखेंगे। यहाँ पर हम धीरे धीरे यहाँ पर हम जो घोल बनाए हैं वो वाला हम डालेंगे। एक हाथ में यहाँ पर हम डालेंगे और एक हाथ में चलाएँगे। एक ही बार सब नहीं डालना है, इस तरह करके धीरे धीरे डालना है और धीरे धीरे चलाना है। एक ही बार दे दीजिएगा तो गांठ हो जाएगा और गांठ बनेगा तो अच्छा नहीं बनेगा। अब यहाँ पर देखिए गाढ़ा हो रहा है धीरे धीरे। और हम सोलो आँच से पाँच से छः मिनट हम पकाएँगे। जितना गाढ़ा होगा उतना ही अच्छा बनेगा मटर का छिलका का chips. और देखिए किस तरह एकदम सादा हो गया है, वाइट हो गया है और बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह बना के खाने से। एक बार इस तरह बना के और खा के कमेंट करके ज़रूर बताइएगा किस तरह बना है मेरा मटर का छिलका का chips. अभी नहीं हुआ है और थोड़ा सा हम पकाएँगे। जितना अच्छी तरह से पकाएँगे उतना ही अच्छा बनेगा। अभी और थोड़ा सा पकाएँगे और आँच को एकदम स्लो रखें। स्लो आँच से यहाँ पर हम पाँच से सात मिनट एकदम धीरे धीरे चलाते रहेंगे और इसी तरह हम पकाते रहेंगे। बीच बीच में हम छोड़ नहीं देंगे, छोड़ने से जम जाएगा। अब यहाँ पर हम फिर से गैस बंद कर दिए। अब यहाँ पर हम गैस बंद करने के बाद, ठंडा होने के बाद यहाँ पर हम दिखाते हैं आपको। बड़ा सा एक थाली लेंगे स्टील वाला, इसमें बहुत ही अच्छा बनता है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा तेल लगा लिए थे। अब इसके बाद यहाँ पर हम चम्मच से एक एक चम्मच करके यहाँ पर हम देते रहेंगे और यहाँ पर फैलाना नहीं है, इसी तरह पूरा प्लेट में देना है और थोड़ा दूरी दूरी में देना है और नहीं तो एक दूसरे से सट जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा। इसलिए थोड़ा सा एक एक उंगली दूरी देना है, तब जाके अच्छा बनेगा। एकदम खिला खिला मटर का छिलका का chips बनेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अब यहाँ पर हम सब एक एक करके देने के बाद धूप में सूखने देंगे। दो दिन के बाद फिर मिलते हैं। अगर अच्छा धूप रहेगा तो दो दिन और नहीं तो तीन दिन लग जाएगा। अब यहाँ पर हम देखिए दो से तीन दिन हम सुखा लिए और किस तरह बना है मेरा मटर का छिलका का chips.
देखिए किस तरह आवाज़ हो रहा है, एकदम खनखना रहा है किस तरह, और बहुत ही अच्छा लगता है। और देखिए किस तरह एकदम टूट भी रहा है। यहाँ पर हम दो से तीन दिन धूप में रखे थे। अब यहाँ पर हम छान के दिखाते हैं किस तरह फूलेगा। यहाँ पर हम रिफाइन तेल से छान रहे हैं। देखिए देखिए किस तरह तेल में देने के बाद ही ऊपर आ गया है और किस तरह फूल रहा है। बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरह बना के खाने से। चावल के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। इस तरह बना के रखिए, जब घर में कोई सब्ज़ी नहीं रहेगा तो इस तरह फ्राई करके तुरंत दे दीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। पापड़ भी फेल हो जाएगा, एकदम उस तरह लगेगा। अब देखिए यहाँ पर हम ज़्यादा एक मुट्ठी जैसे दे के दिखाते हैं। और देखिए किस तरह ऊपर आ रहा है, एकदम वाइट कलर का बना है, एकदम सादा बना है मेरा मटर का छिलका का चिप्स। ज़रूर एक छोटा सा रेसिपी आप लोग का पसंद आएगा। पसंद आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में। आप लोग जो लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही खुशी होता है, लगता है मेरा एक परिवार मेरा साथ जुड़ गया है, उसी तरह लगता है। अब देखिए यहाँ पर हम सब फ्राई कर लिए हैं। अब यहाँ पर दिखाते हैं हाथ से किस तरह टूट रहा है मेरा, एकदम ज़रा सा हाथ में लेने से ही देखिए किस तरह एकदम करंची करंची बना है मेरा मटर का छिलका का चिप्स। और खाने में तो पूछिए न मत, इतना अच्छा लगता है खाने में। और देखिए किस तरह आवाज़ हो रहा है।